आपको अपने ही YouTube चैनल सुपर बिर्लेंट पॉयंट में आपका स्वागत हैं दोस्तों आज हम लोग कपछा स्टेंद का मैथ जिसको फर्स्ट पार्ट में देखेंगे जिसको तिरकोन मीतिये का परिचय है अब देखते है तिरकोन मीतिय क्या है त्री मतलब मतलब तीन भूजा वाले तरफूज के माप का अधिन करेंगे वह है तिरकोन मीति कहलाँ थेल्खांगे ने कि Ann ses कि वह साखा जिसके अंतरगत हम लोग समकोन तिर्भुज के तीनों भुजाओं एवं कोनों के मापों का अध्यन करते हैं उससे तिर्कोन मीतिये कहते हैं अब चित्र में देखिए कि यह एक समकोन तिर्भुज है यह 90 डिग्री है और सेस्क दो कुन 45-45 होगा मतलब नियून कुन होगा इसको देखते हैं कर्ण जिसको हाइपो टेंस कहते हैं इसको लंब है जो परिपेंडिकुलर है और यह आधार है जिसको वेस कहते हैं ठीक है अब देखते हैं कि समकोन तिर्भुज की भूजाओं के नाम तथा भूजाओं के बीच संबंद क्या संबंद है तो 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 देखें यह एक तिर्भुज लिया समकोन तिर्भुज यह कोन हमारा 90 डिगे है 90 डिगे का और यह तिर्भूज की सबसे बड़ी भूजा क्या कहलाती है कर्ण कहलाती है तो सबसे बड़ी भूजा यह है और यह मिर्ण हो गया यह लंब और अधार वापस में change होईते रहता है मतलब अगर यह अधार होगा तो उपर लंब होगा अगर उपर लंब होगा तो नीचे बाला अधार होगा ठीक है तो देखते हैं पाईथा कुरस पर में क्या निस्टार से मतलब भूज की सबसे बड़ी भूजा मतलब का कर्ण के स्क्वाइर से दोनों भूजा के स्क्वाइर के योखल होता है तो देखिए कर्ण के स्क्वाइर बराबर लंब के स्क्वाइर प्लस अधार के स्क्वाइर तो यहां से देखते हैं कि कर्ण कर्ण देखेंगे तो यह और लम्ट के स्केल जो अधार के स्केलर यह बराबर या यह बराबर रुट अंडर पी आस्क्वाईर यह स्कुर्ड यह देखेंगे यह यह स्जी बराबर रूट अंडर ऑच पी सोंDamए कि अब आगे देखते हैं साटल बराबर रूट अंडर सब्सक्राइर की स्क्राइर कख़ए कि यहां से यह all स्कॉएर स्कॉएर अ माइनस हरिक कि अड़ाय के स्कॉएर बराबर क्या हो जार लम्ब का स्पार जब सब निकाल्एंगे यहीं नहों येर्ट लपकुरुंकष कउएर मैनस अधार के स्कॉएर ठीक है उसी प्रकार तो देखें देखें कि पर शुक्तक अधार को तो अधार को अधारएपार चोड़ेंगे और लॉम को इधर लागे मित आधार एपार शुक् einfach करने old bump isquat ठीक है thपी ब्रावर रुट उडर हसक्त कट मैंनस cette या बी–C ब्रॉट उडर एसंटर ऐस् nation डिंव कि संभव अनुपात कह रहा है यह थे थे टिल्भुज ब्च्ख में कुन बी 90 डिगई दो , यह को नंबर में हो जागा कि अगर इनyorsun अबि यह दोन नमबर में हो जाएगा A B बटे B C उसके बाद दोन नमबर में A B बटे A C A B बटे A C तीसरा A C बटे A B चौथा है जो B C बटे A B पंचमा है जो A C बटे B C छठा है जो क्या है B C बटे A C अब जेकते हैं कि रकोन मीतिय अनपाद तो समकोन तिर्भूज के के तीन भूजाओं में दो दो भूजाओं के अनपाद को तिर्कोन मीतिय अनपाद कहते हैं नोट में देखते हैं कि तिर्कोन मीतिय अनपाद 6 होती है यदि समकोन तिर्भूज A B C में कोन B 90 हो तो निउन कोन C के लिए तिर्कोर मीतिय अनुपात निम्न है अब देतके हैं कि तिर्भूज ABC में मतलब AB बट्टे AB बट्टे क्या AC मतलब साइन साइन क्या हिंदी जया उसके बाद BC BC बट्टे AC को साइन मतलब को जया इस तरह है जो हमारा AB बट्टे BC बट्टे मतलब और असपर्स जया इसके हमली असपर्स जया अब देखें बी सी अब बट्टे कोश ठीटा ठीक है हूँ वहां संच्छिप्त रूप में देखेंगे च्छठा नमर देखते हैं कि AC बटे AB पॉसेंट मतलब कोछे दख जाए इसका हिंदी कोछे जाए अब देखते हैं कोण मीतिये का सुत्र अब देखें साइन ठीटा साइन ठीटा लंबटे कर्ण इसको याद रखना होगा दो नमर में चांधार वक्ल जिसको बीटे है तीस्रा है यह जो टैन ठीटा लंबटे अधार जिसको बीटे सेट और इसीं को उलट दीजी अब देखें साइन का cos तेख ठीटा cos तेख ठीटा मतलब corn बटे lump मतलब h बटे b अब देखे, cos के उल्टा safe होता है तो safe ठीटा, corn बटे अधार जो b बटे h जह मतलब 6 नमबर है जह cot ठीटा, वो 10 के उल्टा होता है जो अधार बटे lump जो p बटे b होता है अगर यह फर्मूल आप अच्छी तरह स्याद रखते हैं तो कोर्शन बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगा और बिल्कुल आसाने दम लगेगा तिरकोन मीति अतना आसान कोई सब्जेक्टे नहीं है ठीक है तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगी अगर अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों को साथ सेर करें सस्क्राइब करें ताकि आपका पलपल का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें जै हिन जै भारत